This news is brought to you by La Montessori Chain of Schools, grooming students to excellence.
दसवीं गृह रक्षा वाहिनी प्रशिक्षण केंद्र नदौन में कड़ाके की ठंड के बावजूद जवान भूमि पर सोने को मजबूर हैं। स्थान और सुविधाओं की भारी कमी से जूझ रहे इस प्रशिक्षण केंद्र में मूलभूत सुविधाओं की भारी कमी है। दिव्य हिमाचल ने जब इस केंद्र का दौरा किया तो देखा कि डाइनिंग हॉल होने के बावजूद जवान खुले आसमान तले प्रतिकूल मौसम में नीचे बैठकर खाना खाने को मजबूर हैं, क्योंकि जो डाइनिंग हॉल है उसे एक कार्यालय में तब्दील कर दिया गया है। आजकल यहाँ एक प्रशिक्षण शिविर चल रहा है जिसमें साठ जवान भाग ले रहे हैं, परंतु इनके लिए चारपाइयां भी उपलब्ध नहीं हैं जो कि पहले हुआ करती थीं, और चालीस जवान एक हॉल में जैसे तैसे भूमि पर सोने को मजबूर हैं। यहाँ दो बिस्तरों के बीच चलने तक की जगह नहीं है, क्योंकि सारे बिस्तर एक दूसरे से सटे हुए हैं। सबसे अधिक परेशानी रात के समय होती है, क्योंकि परिसर में लाइट की व्यवस्था भी नहीं है, जिससे जवानों को मोबाइल की टॉर्च जलाकर भोजन करना पड़ता है। जवानों को अंधेरे में रात को शौचालय जाने में भी दिक्कत होती है। यहाँ लगा पानी का फिल्टर कूलर भी खराब पड़ा है। जवानों के मनोरंजन के लिए लगा टेलीविजन भी बंद पड़ा है। सबसे अधिक परेशानी तो बरसात के समय में होती है, क्योंकि परिसर में कहीं भी पानी की निकासी का उचित व्यवस्था नहीं है। इस संबंध में प्लाटून कमांडर विक्रम सिंह ने बताया कि यहां जवानों को हर सुविधा उपलब्ध करवाने का प्रयास किया जाता है और यदि कोई समस्या है भी तो उसके बारे में उच्चाधिकारियों को अवगत करवाया जा चुका है। उन्होंने कहा कि समस्याओं के शीघ्र समाधान का प्रयास किया जा रहा है।
ना समस्याएं हैं उनके बारे में जो है ना, कुछ की समस्याएं जो उनका निपटारा कर दिया गया है और कुछ के बारे में जो है मौजूदा हैं उनके बारे में जो उच्च अधिकारियों को अवगत करवा दिया और शीघ्र ही उनका निपटान जो कर दिया जाएगा।
बाकी सुविधाएं उपलब्ध हैं यहाँ पे सर?
जी सर, कोशिश की जा रही है कि हर प्रत्येक सुविधा जो है प्रत्येक जवान को मिले।
धन्यवाद।
divyahimachaltv के लिए नदौन से निष्पक्ष भारती की रिपोर्ट।
दिव्य हिमाचल मीडिया ग्रुप अपने पाठकों के लिए एक बार फिर लेकर आया है कौन बनेगा लखपति इनामी कूपन योजना, जिसमें आप जीत सकते हैं एक लाख का नकद इनाम, L E D, refrigerator, washing machine और ढेरों आकर्षक इनाम। इनामी कूपन प्रकाशित हो रहे हैं, जिन्हें एकत्रित कर भेजना होगा दिव्य हिमाचल कार्यालय, क्योंकि अब योजना में भाग लेने के लिए बचे हैं कुछ ही दिन शेष। तो आज ही दिव्य हिमाचल समाचार पत्र की प्रति बुक करवाने के लिए अपने नजदीकी हॉकर या न्यूज पेपर एजेंसी से संपर्क करें या फिर हमें कॉल करें शून्य एक आठ नौ दो दो छह चार सात एक तीन पर।